नमस्कार, GK GS Manthan channel में आपका स्वागत है। मैं पप्पू सर। 24 अगस्त 2023 को बीपीएससी द्वारा आयोजित प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के सेकेंड शिफ्ट यानी द्वितीय पाली के प्रश्न का व्याख्यात्मक उत्तर इस वीडियो में दिया जा रहा है। इस वीडियो में पहले history, geography, polity, economics, current affairs और साइंस, इन सभी का व्याख्यात्मक उत्तर दिया जाएगा। प्रश्न संख्या एक है, पूना पैक्ट का उद्देश्य था। ए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में महिलाओं का प्रतिनिधित्व, बी दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व, सी रियासतों के साथ संघ का निर्माण, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व। 1932 ईस्वी में महात्मा गांधी कम्युनल अवार्ड को वापस करवाने के लिए पूना के यरवदा जेल में आमरण अनशन पर बैठ गए। अंततः महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच एक समझौता हुआ 1932 में, जो पूना पैक्ट या पूना समझौता कहलाता है। इसी समझौता के द्वारा कम्युनल अवार्ड को वापस ले लिया गया और बदले में दलित वर्ग यानी हरिजन को आरक्षण प्रदान किया गया। प्रश्न संख्या दो है, प्रथम अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी सम्मेलन कहाँ हुआ था? A Bhagalpur, B Muzaffarpur, C Patna, D को इनमें से एक से अधिक, ई कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी पटना। पटना में ही अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना हुई थी और इसी जगह पर इसका पहला सम्मेलन भी आयोजित किया गया था। प्रश्न संख्या तीन है, biography of Kunwar Singh and Amar Singh के लेखक कौन है? A Karlikar Dutt, B Jawaharlal Nehru, C M N Roy, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए कार्लिकर दत्त। प्रश्न संख्या चार है, सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में किसको हराकर अध्यक्ष बने थे? A Rash Behari Bose, B Jawaharlal Nehru, C Pattabhi Sitaramayya, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी पट्टाभी सीतारमैया।
1939 ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन त्रिपुरी में बुलाया गया था। त्रिपुरी वर्तमान में मध्य प्रदेश में जबलपुर के पास है और इस त्रिपुरी अधिवेशन में अध्यक्ष पद के लिए दो उम्मीदवार थे, महात्मा गांधी की ओर से पट्टाभी सीतारमैया और दूसरा 1938 के कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष पंडित जवाहर सॉरी सुभाष चंद्र बोस। इन दोनों के बीच चुनाव हुआ था और अंत में सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को पराजित करके त्रिपुरी कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। इस पर महात्मा गांधी ने कहा था, पट्टाभी की हार मेरी हार है। प्रश्न संख्या पाँच है, डॉक्टर अंबेडकर के विषय में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? ए, उन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की। बी, उनका 1956 में देहांत हो गया। सी, उन्होंने मूक नायक का प्रकाशन किया। डी, उपर्युक्त में से एक से अधिक। ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है डी। तीनों विकल्प ए और बी, ए, बी और सी सही है। प्रश्न संख्या छः है, इनमें से कौन समाचार पत्र न्यू इंडिया से संबंधित थे या थी? A Annie Besant, B Surendranath Banerjee, C Mahatma Gandhi, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है A Shrimati Annie Besant. Annie Besant दो समाचार पत्र का संपादन की, एक न्यू इंडिया और दूसरा कॉमनवेल्थ। प्रश्न संख्या सात है, भारतीय राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान किसने स्वदेश बांधव समिति का गठन किया था? A Batukeshwar Dutt, B Surya Sen, C Ashwini Kumar Dutt, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी अश्विनी कुमार दत्त। प्रश्न संख्या आठ है, चंपारण नील आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन थे? A Mahadev Desai, B Abdul Bari, C Narhari Parikh, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। 1917 में चंपारण नील आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ जयप्रकाश महात्मा गांधी के साथ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आचार्य जे बी कृपलानी जैसे नेता गए हुए थे। प्रश्न संख्या नौ है, किस तिथि को अगस्त क्रांति 1942 के दौरान लिनलिथगो ने पटना एवं इसके आसपास के भीड़ पर गोली चलाने का आदेश दिया था? ए पंद्रह अगस्त, बी पच्चीस अगस्त, सी पाँच अगस्त, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। ग्यारह अगस्त 1942 ईस्वी को सचिवालय पर, पटना स्थित सचिवालय पर तिरंगा झंडा फहराने के क्रम में पुलिस ने गोली चला दिया था, जिसमें कि सात स्टूडेंट, सात छात्र शहीद हो गए थे। प्रश्न संख्या दस है, किस वर्ष बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किया गया था? ए 1924, बी उन्नीस सौ उनतीस, सी उन्नीस सौ बीस, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी उन्नीस सौ उनतीस।
उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में पटना के निकट बिहटा में स्वामी सहजानंद सरस्वती ने बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किया था और सहजानंद सरस्वती ने ही 1936 ईस्वी में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया था। अब सहजानंद सरस्वती न केवल बिहार के सबसे बड़े किसान नेता थे, बल्कि भारत के भी सबसे बड़े किसान नेता थे। ग्यारह नंबर है, निम्नलिखित में कौन सा विद्रोह या आंदोलन लंबी दाढ़ी रखने पर कर लगाए जाने के कारण हुआ था? ए पागलपंथी विद्रोह, बी बहाबी आंदोलन, सी फराजी आंदोलन, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका विकल्प है ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। ऐसा कोई भी आंदोलन दाढ़ी रखने के लिए नहीं लगाया, चलाया गया था। प्रश्न संख्या बारह है, किस षड्यंत्र के मामले में तीन अंग्रेजों को साजिश करने के लिए कारागार में अवरुद्ध किया गया था, यानी बंद किया गया था? ए कानपुर षड्यंत्र का मामला, बी मेरठ षड्यंत्र मामला, सी नासिक षड्यंत्र मामला, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है मेरठ षड्यंत्र मामला, यानी मेरठ षड्यंत्र केस। इसके तहत अनेक की गिरफ्तारी हुई थी, जिनमें तीन अंग्रेज इंपॉर्टेंट थे और ये कम्युनिस्ट लोगों का, साम्यवादियों लोगों का षड्यंत्र था अंग्रेजी सत्ता के प्रति, इसीलिए और चूंकि ये मामला मेरठ में चला था इसलिए इसको मेरठ षड्यंत्र केस कहा जाता है। प्रश्न संख्या तेरह है, इनमें से कौन विश्वास करता था कि एक साम्यवादी समाज भविष्य का प्राकृतिक समाज है था? A Frederick Engels, B Robert Owen, C Karl Marx, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से एक से अधिक। फ्रेडरिक एंगल्स और कार्ल मार्क्स ये दोनों मित्र थे। कार्ल मार्क्स जर्मनी के और फ्रेडरिक एंगल्स इंग्लैंड के थे और इन दोनों ने मिलकर के वैज्ञानिक समाजवाद का सिद्धांत दिया है और इन्होंने साम्यवादी समाज भविष्य का प्राकृतिक समाज इन दोनों ने मिलकर माना है। प्रश्न संख्या चौदह है, इनमें से कौन दी कौन दी सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक का लेखक है? A John Locke, B John Jacques Rousseau, C Thomas Hobbes, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है जीन जैक्स रूसो। रूसो की पुस्तक है सोशल कॉन्ट्रैक्ट और रूसो के बारे में कहा जाता है कि अगर रूसो नहीं होते तो फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी की नहीं होती। प्रश्न संख्या पंद्रह है, निम्नलिखित आंदोलनों में से किसका भारतवर्ष के अंतर्गत बहुउद्देशीय परियोजनाओं के विरुद्ध शुभारंभ किया गया था? ए टिहरी बांध आंदोलन, बी चिपको आंदोलन, सी नर्मदा बचाओ आंदोलन, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी नर्मदा बचाओ आंदोलन।
नर्मदा नदी पर बांध बनाने के लिए सरदार सरोवर परियोजना के बनाया गया था, इसी को नर्मदा घाटी परियोजना भी कहते हैं। इस आंदोलन का भारत में पहली बार विरोध हुआ था और इस विरोध का नेतृत्व मेघा पाटेकर और वंदना शिवा ने की थी। प्रश्न संख्या सोलह है, निम्नलिखित में कौन सा भारत के संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य है? ए प्राकृतिक पर्यावरण को सुरक्षित करना, बी अपने बच्चों को शैक्षिक अवसर प्रदान करना, सी देश की एकता व अखंडता को कायम रखना, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से एक से अधिक। संविधान के भाग चार ए में मूल कर्तव्य का वर्णन किया गया है अनुच्छेद 51 में, और इस मूल कर, इसमें वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य हैं जिनमें ए, बी और सी तीनों मूल कर्तव्य हैं। प्रश्न संख्या सत्रह है, पाकिस्तान और द पार्टीशन ऑफ इंडिया किसने लिखा था? A Mohammad Ali Jinnah, B doctor Bhimrao Ambedkar, C Mohammad Iqbal, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर। प्रश्न संख्या अठारह है, आयरलैंड को जबरदस्ती यूनाइटेड किंगडम में कब मिलाया गया था? ए सत्रह सौ अंठानवे, बी अठारह सौ एक, सी सत्रह सौ सात, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी सत्रह सौ सात ईस्वी में यूनाइटेड किंगडम ने आयरलैंड को यूनाइटेड किंगडम में कब में शामिल कर लिया था। प्रश्न संख्या उन्नीस है, सर्व शिक्षा अभियान किसने प्रारंभ किया? ए नरसिंहा राव यानी प्रधानमंत्री P V Narasimha Rao, B Atal Bihari Vajpayee, C Indira Gandhi, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो बी है अटल बिहारी वाजपेयी। प्रश्न संख्या बीस है, श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ? ए उन्नीस सौ सैंतालीस, बी उन्नीस सौ अड़तालीस, सी उन्नीस सौ पैंतालीस, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, उपर्युक्त में से कोई नहीं, ई। इसका सही उत्तर है बी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। भारत से एक वर्ष के बाद और पंद्रह अगस्त को ही उन्नीस सौ अड़तालीस को श्रीलंका को स्वतंत्रता प्रदान की गई। प्रश्न संख्या इक्कीस है, अन्नपूर्णा योजना राशन कार्ड किसके लिए है? ए गरीबी रेखा के ऊपर वाले परिवार के लिए, बी गरीबी रेखा के नीचे वाले परिवार के लिए, सी वृद्ध और गरीब लोग जो पैंसठ वर्ष से अधिक के हों, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक और उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी वृद्ध और गरीब लोग जो पैंसठ वर्ष से अधिक के हों। प्रश्न संख्या बाईस है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूची के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। आंदोलन का नाम है और उनसे संबंधित महत्वपूर्ण केंद्र है। नील के पौधे लगाने वालों का आंदोलन दो से मिला दीजिए चंपारण से, तो दो सिर्फ विकल्प संख्या बी में है। बी खेतिहर सत्याग्रह को खेरा से मिला दीजिए, बी का तीन, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी दो तीन एक चार। दो तीन एक चार का मतलब है कि नील के पौधे लगाने वाले का आंदोलन चंपारण में, खेतिहर सत्याग्रह खेरा में, कपास मिल मजदूरों का सत्याग्रह अहमदाबाद में और असहयोग आंदोलन चौरी चौरा में। प्रश्न संख्या तेईस है, भारत में प्रेस की स्वतंत्रता लोगों को प्राप्त है क्योंकि यह भारत के संविधान में विशेष रूप से प्रदत्त है। बी यह विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है। सी यह संसद की विधि के तहत लोगों के लिए उपलब्ध है। डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से एक से अधिक। प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन संविधान में विशेष रूप से है, अनुच्छेद उन्नीस वन एक एक में है और संसद के कानून द्वारा भी दिया गया है। प्रश्न संख्या चौबीस है, सूची योग को मिलाइए। खनिज संसाधनों की संपन्नता परंतु औद्योगिकीकरण की कमी, इसको ए झारखंड से मिला दीजिए। दो नंबर जल संसाधनों की संपन्नता परंतु आधारभूत संरचना के विकास की कमी, इसको अरुणाचल प्रदेश से मिला दीजिए। सी सौर और ऊर्जा, सौर और वायु ऊर्जा की संपन्नता परंतु जल संसाधनों की कमी, ये राजस्थान से मिला दीजिए। चार खनिज संसाधनों की संपन्नता परंतु परिवहन और संचार के साधनों की कमी, इसको लद्दाख से मिला दीजिए। तो ये मिला हुआ ही है ए एक दो तीन चार। प्रश्न संख्या ट्वेंटी फाइव है, हिमालयन यू नामक औषधीय पौधा भारत के निम्नलिखित में से किन प्रांतों में पाया जाता है? ए उत्तराखंड तथा मध्य प्रदेश, बी जम्मू और कश्मीर का जम्मू और कश्मीर तथा असम, सी हिमाचल प्रदेश तथा अरुणाचल प्रदेश, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है हिमाचल प्रदेश तथा अरुणाचल प्रदेश, यानी विकल्प संख्या की सी। जो हिमालयन यू नामक औषधीय पौधा है इसका इस्तेमाल कैंसर के चिकित्सा में किया जाता है।
प्रश्न संख्या 26 है, समुद्र पारीय नागरिकता ओआईसी योजना भारत में निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा प्रारंभ की गई थी? ए नागरिकता अधिनियम 1955, बी नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019, सी नागरिकता संशोधन अधिनियम 2003, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है उपर्युक्त में से कोई नहीं, ई नंबर। नागरिकता समुद्र पारीय नागरिकता अधिनियम 2005 है। डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश पर भारत की संसद ने 2005 में समुद्र पारीय नागरिकता अधिनियम पारित किया और इसी अधिनियम के द्वारा एनआरआई और पीआईओ को उन देशों के साथ साथ भारत की भी नागरिकता प्रदान कर दी गई। प्रश्न संख्या 27 है, निम्नलिखित में कौन सा भारत में कठोर जाति व्यवस्था के लोप होने के मुख्य कारण के रूप में जाना जा सकता है? ए सामाजिक सुधार एवं आर्थिक विकास, बी साक्षरता एवं शिक्षा विकास, सी संविधान तथा इसकी आधारभूत संरचना, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से एक से अधिक। जो कठोर जाति व्यवस्था के कमजोर पड़ने या खत्म होने का मुख्य कारण है वो उपर्युक्त तीनों है। सामाजिक सुधार और आर्थिक विकास से भी कमी आया है, साक्षरता एवं शिक्षा विकास से आया है और संविधान और इसकी आधारभूत संविधान संरचना है, क्योंकि संविधान के अनुच्छेद 17 में इसको अंत कर दिया गया। प्रश्न संख्या 28 है, भारत की केंद्रीय सरकार का पंचायती राज मंत्रालय निम्नलिखित में से किस वर्ष निर्मित हुआ था? ए 2004, बी 2005-6, सी 2002-3, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए 2004। 2004 ईस्वी के पहले पंचायती राज विभाग था और ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत था। 2004 ईस्वी में भारत सरकार ने पंचायती राज विभाग को ग्रामीण विकास मंत्रालय से निकाल दिया और अलग से पंचायती राज मंत्रालय का गठन कर दिया। प्रश्न संख्या 29 है, भारत में मीथेन का मुख्य स्रोत है? ए गन्ने का खेत, बी धान का खेत, सी गेहूं का खेत, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी धान का खेत। धान का खेत मीथेन का सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है। इसके अलावा जो गोबर है, है ना, पशु का मल, वहाँ सबसे बड़ा मीथेन का स्रोत होता है। प्रश्न संख्या 30 है, वायुमंडल की किस परत का तापमान सबसे कम होता है? ए क्षोभ मंडल, बी मध्य मंडल, सी समताप मंडल, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी मध्य मंडल। प्रश्न संख्या 31 है, क्रमिक पोषी स्तर में विषाक्त पदार्थों की सांद्रता में वृद्धि को कहा जाता है। ए जैव आवर्धन, बी जैव संचय, सी सुपोषण, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर हमको नहीं पता है, मेरे अंदाज से इसका उत्तर बी होना चाहिए, जैव संचय।
प्रश्न संख्या थर्टी टू है, निम्नलिखित में कौन सा शुष्कातारंभी अनुकरण में अग्रगामी प्रजाति के रूप में कार्य करता है या करती है? ए मनुष्य, बी जड़ी बूटी, सी लाइकेन, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका भी सही सही उत्तर नहीं पता है, लेकिन मेरे अनुसार इसका उत्तर होना चाहिए सी लाइकेन। प्रश्न संख्या थर्टी थ्री है, रायसर सम्मेलन किसके संरक्षण से जुड़ा हुआ है? ए आर्द्र भूमि, बी वन, सी शुष्क भूमि, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए आर्द्र भूमि। ये वेटलैंड भूमि कहलाता है और रायसर ईरान से लिया गया शब्द है जो आर्द्र भूमि यानी दलदली भूमि के संरक्षण से जुड़ा हुआ है। प्रश्न संख्या थर्टी फोर है, इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है? ए लोहा, बी कैडमियम, सी पारा, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी कैडमियम के कारण इटाई इटाई रोग होता है। प्रश्न संख्या थर्टी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थान इन सीटू संरक्षण के अधीन शामिल नहीं है? ए राष्ट्रीय उद्यान, बी वन्य जीव अभ्यारण्य, सी वनस्पति उद्यान, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी वनस्पति उद्यान। स्वस्थानीय संरक्षण में वो चीज़ शामिल किया जाता है जिस स्थान पर वो है, था और उसी स्थान पर है, तो राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य को इन सीटू संरक्षण के अधीन शामिल किया गया है। प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स है, पारिस्थितिकी तंत्र में वाई आकार का ऊर्जा प्रवाह प्रवाह मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? A Lindeman, B Clements, C Odum, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी ओडम। ओडम के द्वारा पारिस्थितिकी तंत्र में वाई आकार का ऊर्जा प्रवाह का मॉडल प्रस्तुत किया गया है। प्रश्न संख्या थर्टी सेवन है, एस ओ टू प्रदूषण सूचित होता है। ए मैनग्रोव द्वारा, बी लाइकेन द्वारा, सी आर्किड द्वारा, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी लाइकेन द्वारा सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण सूचित होता है। प्रश्न संख्या थर्टी एट है, सलीम अली पक्षी अभयारण्य स्थित है। ए मध्य प्रदेश में, बी पश्चिम बंगाल में, सी उत्तर प्रदेश में, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सलीम अली पक्षी विहार जम्मू कश्मीर में है।
प्रश्न संख्या थर्टी नाइन है, आई यू सी एन मुख्यालय कहाँ है? A France, B Australia, C Switzerland, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी स्विट्जरलैंड में। इसी संस्था के द्वारा रेड डाटा बुक जारी किया जाता है। प्रश्न संख्या चालीस है, एक पोषी स्तर में दूसरे पोषी, एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में कितनी ऊर्जा अवशोषित होती है? ए दस प्रतिशत, बी पंद्रह परसेंट, सी पाँच परसेंट, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए दस परसेंट। जब एक पोषी स्तर से ऊर्जा दूसरे पोषी ऊर्जा में जो है अवशोषित हो जाता है तो ऊर्जा दस परसेंट अवशोषण किया जाता है। प्रश्न संख्या इकतालीस है, निम्नलिखित में कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है? A S O two, B ozone, C P A N, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए एस ओ टू। प्रश्न संख्या फोर्टी थ्री है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह का दस प्रतिशत नियम दिया गया था। ए हकल द्वारा, बी एल्टन द्वारा, सी लिंडमैन द्वारा, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी लिंडमैन द्वारा। फोर्टी फोर नंबर प्रश्न है, भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। ए हिमाचल प्रदेश में, बी केरल में, सी कर्नाटक में, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है उपर्युक्त में से एक से अधिक डी। केरल और कर्नाटक में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। फोर्टी फोर के बाद फोर्टी फाइव से मैथ और रीजनिंग का प्रश्न शुरू हो रहा है, इसीलिए इस वीडियो में अभी इतना ही। फोर्टी फोर प्रश्न का व्याख्यात्मक उत्तर दिया गया है, शेष प्रश्नों का उत्तर अगले वीडियो में दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।